आज दोस्तों इस प्रॉब्लम की अंडरस्टैंडिंग लेते हैं। In figure 6.18 if L M parallel to C D and N L parallel to C D prove that, देखिए यहाँ पर ये देखिए एक डायग्राम दिया गया, वहां पर कुछ कंडीशंस हमको बताई गई हैं और बोला गया है कि देखिए कौन सी लाइन किसके पैरेलल है ये हमें यहाँ बताया गया और प्रूव करने को दिया गया है ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन। कैसे करेंगे इसको, सबसे पहले डायग्राम में दोस्तों चलते हैं, डायग्राम की एनालिसिस करते हैं, अंडरस्टैंडिंग लेते हैं। देखिए दोस्तों डायग्राम में हम आ गए, तो देखिए डायग्राम में क्या कहा गया है कि एल एम जो है ये जो है ये पैरेलल है बी सी के और एल एन जो है वो पैरेलल है सी डी के। ये दोस्तों दोनों चीज़ें यहाँ पैरेलल दी हुई हैं। अगर ये पैरेलल दी हुई हैं तो दोस्तों आप देखिए ऊपर वाले ट्राइंगल में आप ए सी बी में देखिए दोस्तों क्या दिया हुआ है, यहाँ पर ए सी बी में हमें बोला गया है कि एल एम जो है ना वो पैरेलल है बी सी के, ठीक है जी। अगर ऐसा है तो देखिए एल एम क्या है, एल एम एक लाइन है, बी सी क्या है, बी सी देखिए इस ट्रायंगल में बेस है, ठीक है। तो कोई भी लाइन अगर बेस या किसी भी साइड के पैरेलल होती है तो हमें क्या अंडरस्टैंडिंग मिलती है, हम थेल्स थ्योरम लगाते हैं, ठीक है। थेल्स थ्योरम लगा दीजिए ट्रायंगल में, तो क्या मिलेगा आपको, थेल्स थ्योरम से मिलने वाला है आपको कि देखिए ए एम, ठीक है ना, divided by M B is equal to A L divided by L C, ठीक है। ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। इसको इक्वेशन नंबर वन बोल दीजिए। अब हम चलते हैं ट्रायंगल, देखिए ट्रायंगल किस में चलते हैं, ए सी और डी में चलते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए अंडरस्टैंडिंग क्या है हमारे पास कि एल एन जो है वो पैरेलल है सी डी के, ठीक है। अगर ऐसा है तो देखिए यहाँ पे सी डी क्या है, सी डी बेस है, ट्रायंगल ए सी डी का सी डी बेस है, और अगर सी डी बेस है तो यहाँ पर क्या लगेगी, यहाँ थेल्स थ्योरम लगेगी। थेल्स थ्योरम लगेगी तो इसका मतलब क्या है, देखिए A N divided by N D is equal to A L divided by L C. Equation number two ये हो जाती है। तो इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू से हमें देखिए क्या चीज़ देखने को मिलती है। ये वाला जो टर्म है ना, A L divide by L C, A L divide by L C, ये कॉमन है दोनों ही ट्राइंगल्स में। किसमें, ट्राइंगल ए सी डी में और ए सी बी में। तो अगर कॉमन है तो यहाँ से अगर आप कंक्लूजन निकालेंगे इसका तो आपको क्या निकलेगा, यहाँ से निकलेगा कि A M divided by M B is equal to A N divided by N D, ठीक है। तो ये चीज़ हमारे पास मिल जाती है। अब इस चीज़ का देखिए हम किस तरह से अंडरस्टैंडिंग लेंगे, देखिए, ठीक है, ये हमारे पास नजर आ गई। अब आप क्या करिए, दोनों तरफ ना यहाँ पे वन को ऐड कर दीजिए। जब आप वन को ऐड करेंगे तो देखिए ये कंसेप्ट कैसा बनने वाला है, ये बनेगा M B plus of A M divided by M B. तो देखिए अब क्या करेंगे, अब यहाँ पर इसको आप रिवर्स कर दीजिए। रिवर्स करने का मतलब है जो डिनोमिनेटर है, जो डिनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर बन जाएगा और जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर बन जाएगा। ये हमने रिवर्स कर दिया। अब क्या करना, अब इसमें वन ऐड कर दीजिए, दोनों तरफ वन ऐड कर देंगे। जब वन ऐड करेंगे तो देखिए A M plus of M B divided by A M, is equal to N D plus of A N divided by A N, ठीक है ना, इस तरह से ये कंसेप्ट आएगा। तो देखिए A M plus of M B, ठीक है जी, A M plus of M B है क्या, ये ए बी होता है डिवाइड बाई ए एम, और N D plus of A N होता क्या है, ये ए डी होता है डिवाइडेड बाई ए एन यहाँ होता है। और इसको अगर हम देखें, इसको फिर से अगर हम रिवर्स कर दें तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलने वाला है A M divided by A B is equal to A N divided by A D, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि हमने इसको यहाँ पर रिवर्स किया है। तो यही हमसे देखिए फर्स्ट उसमें पूछा गया था। तो हमने इसको किस तरह से किया, सबसे पहले ट्रायंगल लिया, वहाँ पर थेल्स थ्योरम लगाई दो जगह पे, और फिर हमने यहाँ पर रिवर्स करके ये वाला कंसेप्ट जो वन को ऐड करना है ये दोनों तरफ किया है, और फिर फाइनली इसको प्रूव किया। तो यहाँ पर लिख देते हैं हेंस प्रूफ, ठीक है। इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं।